Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको महत्वपूर्ण नियुक्तियां, पुरस्कार और खेल से related current affairs question cover करूंगा। इसलिए आप इस वीडियो में हमारे साथ लास्ट तक बने रहें, इग्नोर ना करें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है दोस्तों, तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। किस संगठन ने शांति, निशस्त्रीकरण और विकास के लिए 2018 का इंदिरा गांधी पुरस्कार जीता है? दोस्तों, शांति, निशस्त्रीकरण और विकास के लिए 2018 का इंदिरा गांधी पुरस्कार जीता है विज्ञान और पर्यावरण केंद्र ने, यानी कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, विज्ञान और पर्यावरण केंद्र ने। देखिए दोस्तों, इंदिरा गांधी पुरस्कार के बारे में आपको पता होना चाहिए। आपको बता दें दोस्तों, उन्नीस सौ छियासी में भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की याद में इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी। इंदिरा गांधी की हत्या हो गई थी, उन्नीस सौ चौरासी में हत्या कर दी गई थी। ठीक है, और आपको बता दें दोस्तों कि इससे पहले 2018 का ये पुरस्कार किसको मिला था? तो ये मिला था दोस्तों मनमोहन सिंह को। ठीक है, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को 2017 का इंदिरा गांधी पुरस्कार दिया गया था। दोस्तों, ये जो विज्ञान और पर्यावरण केंद्र है, इसकी स्थापना हुई थी 1980 में। कब हुई थी? 1980 में। और इसके संस्थापक थे अनिल अग्रवाल और इसका हेडक्वार्टर है विज्ञान और पर्यावरण केंद्र का न्यू दिल्ली में। और दोस्तों, ये जो इंदिरा गांधी पुरस्कार है, ये ऐसे व्यक्ति को प्रतिवर्ष दिया जाता है जो समाज सेवा, निशस्त्रीकरण में योगदान करता है। इसके तहत जो है 25 लाख का नगद पुरस्कार और प्रशस्ति पत्र इसमें दिया जाता है। ठीक है, तो किस संगठन ने शांति शांति निशस्त्रीकरण और विकास के लिए 2018 का इंदिरा गांधी पुरस्कार जीता है? ये जीता है विज्ञान और पर्यावरण केंद्र ने। इतने फैक्ट आपको याद रखना है, आपके आगामी एग्जाम से पूछा जा सकता है। और भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। ठीक है, ये भी क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है और पूछा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस संगठन को एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार 2018 मिला? दोस्तों, आपको बता दें 21 नवंबर 2018 को वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो को एशिया पर्यावरण प्रवर्तन पुरस्कार 2018 मिला है, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो। दोस्तों, आप हमारे साथ इस वीडियो में क्वेश्चन सॉल्व भी करते चलिए, यदि आपसे आ रहा है, नहीं आ रहा है तो मेरे साथ याद करते चलिए, आ रहा है तो रिवीजन हो जाएगा और सॉल्व भी करते चलिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चंस। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? देखिए, काफ़ी सिंपल और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बन गए हैं दोस्तों ये जलज श्रीवास्तव। ठीक है, जलमार्ग प्राधिकरण के नए चेयरमैन कौन बन गए हैं? जलज श्रीवास्तव। इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन फोर्थ है, किस राज्य ने भूधार पोर्टल लॉन्च किया है? दोस्तों, आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश ने भूधार पोर्टल लॉन्च किया है, जो विशिष्ट पहचान संख्या वाले लोगों को भूमि संबंधित जानकारी उपलब्ध कराता है ये। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। भूधार पोर्टल लॉन्च किया आंध्र प्रदेश ने।
देखिए अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ऐसा क्वेश्चन पूछा आता है एग्जाम में। रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? दोस्तों आपको बता दें कि वसीम जाफर रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट है, वसीम जाफर। दोस्तों यहाँ पे रणजी ट्रॉफी की बात हो रही तो आपको बता दें रणजी ट्रॉफी भारत की एक घरेलू प्रतियोगिता है, क्रिकेट प्रतियोगिता है और पहली बार ये टूर्नामेंट का आयोजित किया गया था रणजी ट्रॉफी, तो ये किया गया था उन्नीस सौ चौंतीस में, ठीक है। और अभी हाल ही में जो रणजी ट्रॉफी विजेता है वो है विदर्भ। पहली बार विदर्भ ने रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है। सबसे ज़्यादा बार रणजी ट्रॉफी खिताब किस टीम ने जीता है? ये जीता है मुंबई ने, ठीक है, मुंबई जीता है, इकतालीस बार जीत चुकी है मुंबई, ठीक है। तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा बार। अभी हाल ही में रणजी ट्रॉफी खिताब किसने जीता है? विदर्भ, जो कि पहली बार जीता है। तो इतने फैक्ट आपको जरूर याद रखना है रणजी ट्रॉफी से रिलेटेड। तो रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? पहले बैट्समैन वसीम जाफर, ऑप्शन डी। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जगह को भारत सरकार से निर्यात उत्कृष्टता टैग मिला है? दोस्तों आपको बता दें कि यूपी में भदोही को भारत सरकार से निर्यात उत्कृष्टता टैग मिला है, यानी कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, भदोही। किस देश ने 2018 के लिए महिला विश्व कप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा, आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम ने महिला विश्व टी ट्वेंटी खिताब जीत लिया है, यानी कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि उनका चौथी बार इन्होंने खिताब जीता है और उन्होंने फाइनल मैच में किसको हराया है? इंग्लैंड को। फाइनल में इंग्लैंड को हराया है। ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर को प्लेयर ऑफ द मैच नामित किया गया था इसमें, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर को प्लेयर ऑफ द मैच दिया गया है, जबकि इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट दिया गया है ऑस्ट्रेलिया की एलिसा हेली को, ठीक है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसको दिया गया है? ऑस्ट्रेलिया की एलिसा हेली को। तो किस देश ने दो हज़ार अठारह के लिए महिला विश्व कप टी ट्वेंटी खिताब जीत लिया है? ये जीत लिया ऑस्ट्रेलिया ने। और ये कहाँ पे हुआ दोस्तों, ये भी याद रखिएगा, वेस्ट इंडीज में हुआ था ये, ठीक है, वेस्ट इंडीज में हुआ था। ऑस्ट्रेलिया लगातार ये चौथी बार खिताब जीता है, ठीक है, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में सी के जाफर शरीफ का निधन हो गया, वह एक क्या थे? दोस्तों हाल ही में सी सी के जाफर शरीफ का निधन हो गया, वह एक राजनीतिज्ञ थे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए पूर्व रेल मंत्री सी के जाफर शरीफ का 25 नवंबर को बेंगलुरु में निधन हो गया। आपको बता दें दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ पंचानवे तक पी वी नरसिम्हा राव के शासन के तहत रेल मंत्री का पद संभाला और देश भर में गेज रूपांतरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। तो जाफर शरीफ को उन्नीस सौ इकहत्तर में बेंगलोर उत्तर निर्वाचन क्षेत्र से पहली बार संसद सदस्य के रूप में भी चुना गया था। तो जाफर शरीफ एक राजनीतिक थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसे सिनेमा में उनके जीवन काल योगदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह के विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए दोस्तों, पटकथा लेखक सलीम खान को सिनेमा में उनके जीवन काल योगदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह विशेष पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, किया गया है सलीम खान को, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। उन्हें दस लाख रुपए का पुरस्कार और एक प्रमाण पत्र ये और साल प्रदान किया गया, ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन बने हैं? दोस्तों, भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त 26 नवंबर 2018 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने सुनील अरोड़ा को नया मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया है, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि वो राजस्थान कैडर के 1980 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। सुनील अरोड़ा जो कि वर्तमान में एक निर्वाचन आयुक्त हैं, उनको सितंबर 2017 में चुनाव आयोग में नियुक्त किया गया था। तो भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन बन गए? सुनील अरोड़ा। इससे पहले थे ओपी रावत जी, तो ओपी रावत इससे पहले थे, अब उनकी जगह बन गए सुनील अरोड़ा जी। तो ये याद रखिएगा इतने पॉइंट। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा किसे 2017-18 की प्रतिष्ठित स्वर्ण जयंती फेलोशिप से सम्मानित किया गया है? तो आपको बता दें, कोलकाता के भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान के प्रोफेसर पुण्य श्लोक भादुड़ी को वर्ष 2017 भारत सरकार द्वारा 17-18 की प्रतिष्ठित स्वर्ण जयंती फेलोशिप से सम्मानित किया गया, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। और यह फेलोशिप के तहत दोस्तों वैज्ञानिकों को विज्ञान और प्रौद्योगिकी के सीमावर्ती क्षेत्रों में अनुसंधान करने के लिए समर्थन प्रदान किया जाता है और यह फेलोशिप पाँच वर्ष के लिए दी जाती है, ठीक है, पाँच वर्ष के लिए। हरियाणा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2018 के लिए साझेदार देश कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मॉरिशस। देखिए दोस्तों, हरियाणा के कुरुक्षेत्र में सात से तेईस दिसंबर तक अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आयोजित किया गया और मॉरिशस में यह मॉरिशस महोत्सव का साझेदार देश होगा, ठीक है, इस महोत्सव का साझेदार देश मॉरिशस होगा और गुजरात महोत्सव का भागीदार राज्य होगा, ठीक है, भागीदार राज्य होगा गुजरात। भारत के अलावा दोस्तों मॉरिशस, इंडोनेशिया, ईरान, तुर्कमेनिस्तान और रूस के कलाकार इस वार्षिक महोत्सव में भाग लेंगे। तो हरियाणा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2018 के लिए साझेदार देश कौन सा है? मॉरिशस है और भागीदार राज्य है गुजरात। नवंबर 2018 में एशियन ऑफ द ईयर पुरस्कार किसने जीता है? तो विजय वर्मा और पी राजकुमार। भारतीय नौसेना कमांडर विजय वर्मा और कप्तान पी राजकुमार ने एशियन ऑफ द ईयर पुरस्कार जीता है। आपको बता दें, केरल में विनाशकारी बाढ़ के दौरान उन्हें अपनी निस्वार्थ सेवा और बचाव अभियान में बहादुरी के लिए सम्मानित किया गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है विजय वर्मा और पी राजकुमार। भारत ने किस देश के साथ निर्यात और स्वच्छता के लिए निरीक्षण आवश्यकता पर प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं? चीन के साथ। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत और चीन ने निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं और यह प्रोटोकॉल भारत को चीन में मछली भोजन और मछली के तेल के निर्यात शुरू करने में सक्षम करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन। क्वेश्चन फिफ्टींथ है, सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमिक पर पहला वैश्विक सम्मेलन नवंबर दो अठारह में कहाँ आयोजित किया गया था? तो आपको बता दें दोस्तों, सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमिक पर वैश्विक सम्मेलन नवंबर दो अठारह में केन्या में आयोजित किया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यह सम्मेलन केन्या में आयोजित किया गया और कनाडा और जापान सम्मेलन के सह मेजबान थे। आपको बता दें कि सम्मेलन समुद्री और तटीय संसाधनों की रक्षा के लिए उनकी पुनः उत्पत्ति में सहायता करने के लिए प्रतिबद्ध है और यह सुनिश्चित करता है कि वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों के लिए उपलब्ध बने रहें, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी केन्या।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है दोस्तों, कहाँ पर पहली बार भारत इंडोनेशिया बिजनेस फोरम आयोजित किया गया है? दोस्तों आपको बता दें कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के पोर्ट ब्लेयर में पहली बार भारत इंडोनेशिया बिजनेस फोरम आयोजित किया गया। इसका उद्देश्य क्या है? इंडोनेशिया के अचेह और उत्तरी सुमात्रा प्रांतों के साथ अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बीच वाणिज्यिक और लोक से लोक संबंधों को सुविधाजनक बनाना। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, पहली बिजनेस मुंबई जो है दोस्तों पहली बार बिजनेस फोरम है जुलाई 2018 में इंडोनेशिया में आयोजित की गई थी। ठीक है, तो अभी ये आप याद रखिएगा, पहली बार भारत इंडोनेशिया बिजनेस फोरम कहाँ आयोजित किया गया? ये पोर्ट ब्लेयर में आयोजित किया गया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत और किस देश के बीच गोवा में कोंकण 2018 अभ्यास शुरू किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों यूके के बीच, भारत और यूके के बीच। ठीक है, सौभाग्य योजना के तहत भारत के कितने नए राज्यों ने 100 परसेंट विद्युतीकरण हासिल किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आठ राज्यों ने। ठीक है, याद रखिएगा ये आठ राज्य कौन कौन से हैं? मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, बिहार, जम्मू कश्मीर, मिजोरम, सिक्किम, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल। इसका उद्देश्य है सभी, इसका उद्देश्य देश के सभी शेष परिवारों को बिजली पहुंचाना। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आठ राज्यों ने। कौन सा देश अपनी सेना के प्रमुख के रूप में महिला को नियुक्त करने वाला एकमात्र देश बन गया है? तो दोस्तों आपको बता दें कि स्लोवेनिया एक महिला को अपनी सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त करने वाला एकमात्र नाटो देश बन गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्लोवेनिया। आपको बता दें कि इनका नाम क्या है? मेजर जनरल एलेंका एरमेंक। ठीक है, मेजर जनरल एलेंका एरमेंक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, नवंबर 2018 में किसने विश्व शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो विश्व नंबर एक नॉर्वेजियन मैग्नसन कार्लसन ने बाईस अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार अठारह को विश्व शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। उन्होंने आपको बता दें चौथी बार विश्व शतरंज चैंपियनशिप इन्होंने खिताब जीता है। ठीक है, उन्होंने टाई ब्रेकर इवेंट में संयुक्त राज्य अमेरिका के फैबियानो कारुआनो को हराया। ठीक है, फैबियानो कारुआनो को हराकर मैग्नसन कार्लसन ने विश्व शतरंज चैंपियनशिप दो हज़ार अठारह खिताब जीत लिया है। कौन सा देश जनवरी 2019 में किम्बरले प्रक्रिया की अध्यक्षता करेगा? तो ये करेगा दोस्तों अपना भारत, इंडिया। ठीक है, दुनिया में वैध सरकारों के खिलाफ युद्ध के वित्त पोषण के लिए विद्रोही आंदोलनों द्वारा संघर्ष हीरो का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो याद रखिए कि जनवरी 2019 में भारत किम्बरले प्रक्रिया की अध्यक्षता करेगा। ठीक है, इंडिया। तो ये दोस्तों कुछ important latest questions. I hope आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल होगा। प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को Subscribe जरूर कर लें। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।